आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल दिया है कि त्रिज्या आर वाले एक बेलनाकार बर्तन में एक द्रव रखा है। इस द्रव के ऊपर बर्तन में m द्रव्यमान का एक पिस्टन फिट है, जो बर्तन की दीवारों से वायुरुद्ध प्रकार से सटा है, पर वहाँ द्रव किसी प्रकार का घर्षण नहीं है। यदि बर्तन में द्रव की ऊंचाई h है तथा उसका घनत्व रो हो तो बर्तन में पेंदी, बर्तन की पेंदी पर द्रव का दाब निकालें। ठीक है, ये हमें बर्तन दिया हुआ है। ठीक है, इसका ये क्रॉक कॉर्क लगा हुआ है जो आप देख रहे हैं, ठीक है, काले कलर का। ठीक है, अब इसका द्रव्यमान m है, इसकी पेंदी पे हमें निकालना है इसका दाब। ठीक है, तो मान लिया हमारा वायुमंडलीय दाब पी जीरो है तथा पिस्टन के ठीक नीचे दाब पी वन है, तो संतुलन की स्थिति में से कौन कौन से बल लगेंगे? एक तो भार लगेगा एम जी, ठीक है, इस पिस्टन का जो नीचे की तरफ लगेगा। अगर यहाँ से देखें तो एम जी लगेगा यहाँ नीचे की तरफ, ठीक है, और हवा के कारण जो है जो बल लगेगा ऊपर से वो क्या लगेगा, यहाँ से आपका जाएगा पी जीरो ए, ठीक है, ये वायुमंडलीय दाब के कारण बल लगेगा, और पिस्टन का जो द्रव है, पिस्टन के नीचे द्रव, उसके कारण बल इस पिस्टन पे ऊपर की तरफ लगेगा। ठीक है, तो ये पी वन ये बल लगेगा। ठीक है, तो संतुलन की स्थिति में अगर हमारा संतुलन में है तो आप क्या लिखेंगे, संतुलन की स्थिति में, ठीक है, संतुलन की स्थिति में हम लोग इसका बल को संतुलित करते हैं तो क्या होगा, नीचे की तरफ कौन सा बल लग रहा है, एक तो एम जी लग रहा है प्लस पी जीरो ए लग रहा है, ये बराबर ऊपर की तरफ कौन सा बल लग रहा है, पी वन ए लग रहा है। ठीक है, तो यहाँ से इन दोनों को बैलेंस कर दिया। ए क्या है हमारा, ए बराबर होगा, इसको लिख सकते हैं P one into pi R square, ठीक है, पाई आर स्क्वायर हो गया ये। तो यहाँ से इसलिए हम लिख सकते हैं इसको पी वन बराबर क्या लिखेंगे, पी वन बराबर इधर लाएँ तो इसको लिख सकते हैं हम पी जीरो ए, या तो ए से भाग दे देंगे, ए से लिख सकते हैं। ठीक है, पी जीरो ए से ए कट जाएगा प्लस एम जी बटा ए यानी कि पाई आर स्क्वायर, ये हो गया। ठीक है, तो इसलिए हम क्या लिखेंगे कि बर्तन की पेंदी पर द्रव का दाब, इसलिए बर्तन की पेंदी पर, ठीक है, बर्तन की पेंदी, ठीक है, पेंदी पर द्रव के कारण दाब या द्रव का दाब क्या हो जाएगा वो, अगर उसको पी लें तो पी बराबर ये दाब क्या होगा, पी, ये होगा पी वन प्लस जो ऊंचाई के कारण दाब है, ठीक है, तो पी वन प्लस अगर मान लेते हैं ये एच ऊंचाई तक द्रव हमारा भरा हुआ है, ठीक है, यहाँ तक मान लेते हैं, तो ऊंचाई के कारण जो दाब होता है वो क्या होता है, रो जी एच आता है। ठीक है, तो ये आ जाएगा P one plus rho G H, यानी कि पी वन कितना हमारा है, पी जीरो वायुमंडलीय दाब, भार के कारण दाब pi R square plus rho G H. ठीक है, ये आपका आ जाएगा पूरा सूत्र एक तरह से बन के आ जाएगा कि इस पर द्रव के कारण जो दाब आ रहा है इसकी पेंदी पर, अगर यहाँ पे दिखाएं हम पेंदी पर जो दाब आ रहा है ये वाला दाब, ठीक है, ये दाब जो पेंदी पर आएगा इसको पी लिखें तो ये दाब इसका सूत्र यह आ गया हमारा इतना। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।